हजबन वाइफ की चिक चिक को प्यार में बदल देते हैं हजबन वाइफ की रिलेशनशिप अच्छे करने के लिए बेड्रूम में कौन सी डारेक्शन में कौन से कलर कॉम्बिनेशन आपको फाइदा देंगे और कौन से कलर अवाइट करने हैं यह जानते हैं बेड्रूम में साउट डारेक्शन या साउट का कौनर जो है यह पॉजिटिव है यहाँ पर आप रेड और ग्रीन का कॉम्बिनेशन दे सकते हैं बहुत हलका सा येलो यहाँ उसकी जरुरत भी नहीं है साउट में आपको ब्लू और ब्लाक को अवाइट करना है ताकि रिष्टो में अट्राक्शन बनी रहे बेड्रूम में नौर्ट डारेक्शन पॉजिटिव डारेक्शन है यहाँ पर आप ब्लाक और वाइट का कॉम्बिनेशन दीजिए या ब्लाक के साथ मेटालिक कलर्स और ब्लू कलर दे दीजिए पर आपको नौर्थ में येलो और ग्रीन अवाइट करना है नहीं तो पैसे को लेकर हजबन वाइट के भी चिक चिक रहे हैं वेस्ट और नौर्थ वेस्ट डारेक्शन कमरे में यहाँ ये कॉर्णर पॉजिटिव है यहाँ पर वाइट के साथ येलो या मटालिक कलर्स यूज़ करें और कमाल देखें आपको इन दोनों डारेक्शन में वाइट और ब्लाक कलर को अवाइट करना है अब आपके बेडरू में एस्ट और साउथीस डारेक्शन बहुत ही पॉजिटिव डारेक्शन है यहाँ पर ग्रीन के साथ आप ब्लू या ब्लाक यूज़ करें इस्ट में लेकिन साउथीस्ट में सिर्फ ग्रीन या रेड यूज़ करें आपको रेड को इस्ट में अवाइट करना है और साउथीस्ट में ब्लाक को अवाइट करना है इसी तरीके से साउथ वेस्ट और नॉर्थ इस डारेक्शन भी पॉजिटिव है यहाँ पे कॉम्बिनेशन में आपको येलो और बेज लेना है साउथ वेस्ट में और नॉर्थ इस्ट में आप ब्लैक ले सकती हैं बाइट ले सकती हैं आपको येलो के साथ ग्रीन या ब्राउन अवॉइट करना है जिससे आप प्यार करते हैं उसका फाइदा कैसे हो इसकी लिए भी मेरे पासे को पाए है एक लीटर तिल का तेल ले ले और मिट्टी के कुछ दीपक खरी दे साटेड़ की शाम को जब संसेट हो रहा हो आप दीपक में तिल का तेल भरे फिर इस दीपक को जलाकर पीपल के पेड़ की जड़ के पास रख दे और प्रातना करें पांच, साथ या नौ शनिवार ऐसा करें जिससे आप प्यार करते हैं उसकी इंडारेक्ट नेगिटिविटी को शनिदेव दूर कर देंगे उसका भला होगा और उसकी जिन्दगी में ये तेल की दिये जैसी रोशनी होगी